हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ps Art YouTube channel पे। मेरा नाम है लीना जैन। आज का हमारा टॉपिक है best WordPress theme for agency website. तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि एजेंसी वेबसाइट के लिए सबसे अच्छी WordPress Theme कौन सी है। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक वेब होस्टिंग का डिस्काउंट लिंक मिलेगा, जहां से परचेस करने पे आपको मिलेगा टोटल 80% का डिस्काउंट। तो डायरेक्टली जाके परचेस कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा थीम बताने वाला हूं जो एजेंसी वेबसाइट्स के लिए एकदम परफेक्ट है। इस वीडियो को देखने के बाद आप कभी भी कोई दूसरा थीम यूज करने वाले ही नहीं हो, मुझे पक्का पता है, क्योंकि ये इतना सिंपल है, इतना फास्ट है, इतना इजी टू यूज है कि गाइज एक बार यूज करोगे ना, मतलब उसके बाद आप सोचोगे ही नहीं किसी और थीम के बारे में। इतना कमाल का थीम है। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ पर जाएंगे अपीयरेंस में, सबसे पहले हम थीम इंस्टॉल करने वाले हैं। ठीक है, अभी ये हमारा बेसिक सी वेबसाइट है, हमने वर्डप्रेस इंस्टॉल किया है इस पे और कुछ भी नहीं है। वर्डप्रेस का जो 2024 की जो बाय डिफॉल्ट थीम आती है वो है ये। ठीक है, हम इसको चेंज करेंगे, अपीयरेंस में जाएंगे, थीम्स में चले जाएंगे और ऐड न्यू थीम पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर एक ट्विस्ट है, मैं बताऊं, ध्यान से देखना इस चीज को। यहाँ पर हम टाइप करेंगे जनरेट प्रेस। यहाँ पे सिर्फ एक थीम काम नहीं करेगा, यहाँ पर एक प्लगइन भी है जिसकी वजह से हमें ये पावर मिलने वाली है। ठीक है, जनरेट प्रेस जो है हमने यहाँ पे लिख दिया और यहाँ पर ये आ गया है और हम इसको इंस्टॉल करेंगे और इसके बाद इसको एक्टिवेट कर लेंगे। ओके, अब एक्टिवेट कर लेते हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ पर जनरेट प्रेस थीम को इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लिया है। अब इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की साइट है और बेसिक सा एक ब्लॉग वेबसाइट जैसा लग रहा है और बहुत ही सिंपल है, कुछ भी नहीं है यहाँ पे। ठीक है, लेकिन थोड़ा क्लीन हो गया, पहले से काफी बेटर लग रहा है। एक हेडर है, एक साइड बार है, ठीक है, फुटर है और मेन बॉडी है, सब कुछ यहाँ पे दिख रहा है। अब चलो वापस चलते हैं। अब यहाँ पे एक प्लगइन की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, प्लगइन कौन सा बताता हूँ। अभी सबसे पहले तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे जनरेट प्रेस पे और आप देख सकते हो यहाँ पे साइट आइडेंटिटी और ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, और ये जो प्रीमियम वाला ऑप्शन आप देख रहे हो ना यहाँ पे कि मतलब प्रीमियम पे क्लिक करते ही हमें बहुत सारे इस साइट पे लेकर आ जाता है। अब ये सब चीजें ध्यान से देखना, ये स्टार्ट कस्टमाइजिंग का ऑप्शन आपको यहाँ मिलता है सबसे पहले इस, इस पेज को ओपन करते ही। अब इसमें आपको फिलहाल के लिए कुछ भी नहीं करना है, ठीक है, कुछ भी नहीं करना। मैं बस आपको बता रहा था कि इस पेजेस में, इस पेज में कुछ चेंजेस आने वाले हैं। ठीक है, तो उसके लिए हमें प्लगइन की जरूरत है। ऐड न्यू प्लगइन पर क्लिक करेंगे। अब गाइस ये जो प्लगइन है, कहने को एक प्रीमियम प्लगइन है, लेकिन आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये प्रीमियम प्लगइन मार्केट में साढ़े चार हजार या पांच हजार रुपए की है। ठीक है, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ छह सौ रुपए मिलेगी और लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। लिंक पे आप जैसे क्लिक करोगे तो आप पहुंच जाओगे इस वेबसाइट पर और यहां पर आपको सर्च करना है, यहां पर सर्च बार है, यहां पर सर्च करना है आपको जनरेट प्रेस। ठीक है, और यहां पर आपको ये मिल जाएगा generate press premium WordPress plugin, इस पर क्लिक कर देना है।
और ये ओपन हो जाएगा और आप देख सकते हो यहाँ पर जो है यूरो में, पाउंड में, डॉलर में कुछ भी लिखा हुआ होता है, लेकिन इसका जो प्राइस है वो लगभग कुछ छह सौ, साढ़े छह सौ रुपए के आसपास रहेगा। अब आप, अब मेरे केस में मुझे इसको पे करने की जरूरत नहीं क्योंकि मैंने इसका लाइफ टाइम मेंबरशिप ले रखा है, ठीक है। तो मैं इसको डायरेक्टली यहाँ से डाउनलोड कर दूँ। आपके केस में बाय now लिखा हुआ आएगा, आपको छह सौ, साढ़े छह सौ रुपए देना है, पूरे नाइन्टी परसेंट का डिस्काउंट है हमारे लिंक के थ्रू आपको मिल जाता है और आप ये वाला प्लगइन ले सकते हो। प्लगइन लेने के बाद अभी जैसे मैं इसको डाउनलोड कर लूंगा, ठीक है, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ भी है वैसे भी। तो गाइज ये अभी डाउनलोड हो जाएगा और मेरे पास यहाँ पे पहले से ये प्लगइन डाउनलोड किया हुआ है, ठीक है, जनरेट प्रेस प्रीमियम। और अभी देख लेते हैं, ये भी अभी डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही डाउनलोड हो जाता है आपको ये फाइल मिलेगी, ठीक है, ये वाली जो फाइल है ये आपको मिल जाएगी, आपको इसे अपलोड करना है, ठीक है। इसको अपलोड करने के बाद आपके पास सारी मतलब आपका जो जनरेट प्रेस फ्री थीम है ना वो एक Premium Theme बन जाएगा, ठीक है। तो चलो ये देखिए ये हो गया डाउनलोड, यहाँ पर आप देख सकते हो जी जीपी प्रीमियम ये डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। चलो आपको हम क्या करेंगे, इसको अपलोड करेंगे। अपलोड करने के लिए यहाँ पर आ जाएंगे, अपलोड प्लगइन पे क्लिक करेंगे। देखिए मैंने प्लगइन्स पे क्लिक किया था, ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक किया था और अब अपलोड प्लगइन पे क्लिक कर देंगे और चूज फाइल पे क्लिक करेंगे। चूज फाइल पे क्लिक करने के बाद ये जो प्लगइन है हमारा, इसको हम अपलोड पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हो इसको इंस्टॉल now पे क्लिक कर देंगे और ये प्लगइन इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होते ही बिल्कुल थीम के जैसे ही करना है, इसको हमें एक्टिवेट कर देना है, ठीक है। अब एक्टिवेट प्लगइन पे क्लिक कर देंगे और ये एक्टिवेट हो गया, ठीक है। तो गाइज अब हम फिर से अपीयरेंस में जाएंगे और ये जो जनरेट प्रेस का ऑप्शन था ना, इस पर फिर से क्लिक करेंगे। अब आप देख सकते हो पेज पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। अब आपके पास ये सारे ऑप्शंस आ रहे हैं और जो ऑप्शन हमारे सबसे पहले टॉप पे था वो ये था, अभी यहां से हट चुका है। और इसके नीचे कुछ स्टार्टर टेम्पलेट्स और ऐसे ऑप्शंस थे वो भी हट चुके हैं क्योंकि अब ये प्रीमियम बन चुका है। अब प्रीमियम बनने के बाद आपको क्या करना है, इन सबको एक्टिवेट कर देना है। सिंपली सबको एक्टिवेट कर दो, ठीक है। सारी चीजें हमने एक्टिवेट कर दी है। अब यहां पर हमें करना क्या है कि इसको एक बार हम रिफ्रेश कर लेंगे। तो रिफ्रेश करते हैं आप देख सकते हो टॉप में एलिमेंट्स, साइट लाइब्रेरी, ये सारे ऑप्शन आ गए। अब हमें साइट लाइब्रेरी में जाना है, ओके। और ये जो सबसे पहला वाला है ये एक एजेंसी थीम, बिजनेस थीम जो चाहे वो कह सकते हैं इसको, ठीक है। तो बिजनेस में हमने क्लिक कर दिया। अब ये वाला ले सकते हो, ये वाला ले सकते हो। अब आपके पास अगर कोई दूसरे से एजेंसी, ये वाला ले सकते हो, ठीक है। एजेंसी के लिए कोई भी आप लेना चाहते हो ये वाला ले सकते हो, इनबाउंड ले सकते हो, ये काफी अच्छा है, ठीक है। तो आप जो भी आप लेना चाहो आप ले सकते हो। मैं ये फर्स्ट वाला लूंगा, ठीक है, ये वाला। अब सबसे पहले साइट को एक बार चेक कर लो, ब्लैक कलर का लोगो और ये सारी चीजें बिल्कुल ऐसी की ऐसी। अब हम साइट पूरी की पूरी इंपोर्ट करने वाले हैं, तो सबसे पहले इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आता है, ठीक है। हमें जो भी मतलब आपको जो भी लेना होगा आपको क्लिक करना है साइट लाइब्रेरी पे। और जैसे कि आपको अगर फ्रीलांस लेना है इस पर क्लिक करो और यहाँ पे साइट को लोड होने देना, ठीक है। अब गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर सकते हो। अब मेरे केस में मैं यहाँ पर जो है पहला वाला लेने वाला हूँ, ये जो है ये सर लेने वाला हूँ, क्योंकि हमारा वीडियो बहुत ज्यादा लंबा नहीं बनना चाहिए, इसलिए मैं ये ले रहा हूँ, क्योंकि कुछ पाँच दस बीस सेकंड जो है ज्यादा लग सकते हैं अलग अलग में, तो मुझे पता है कि इसमें कितना टाइम लगने वाला है, तो मैं इस पे गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। अभी ये कुछ इंफॉर्मेशन गैदर करेगा, जनरेट ब्लॉक करके जो प्लगइन है अगर वो इंस्टॉल नहीं हुआ तो उसे इंस्टॉल करेगा, ठीक है, और उसके बाद कंटेंट इंपोर्ट करेगा, उसके बाद आपकी जो साइट है वो रेडी होगी, ठीक है। Options imported, installing generate blocks, ठीक है। तो एक एक करके जो जो प्रोसेस होगा वो अपने आप करता रहेगा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, बस आपको बैठना है और वेट करना है, ठीक है। ये सारी चीजें ऑटोमेटिक हो जाएगी। तो चलो देखते हैं, अभी जनरेट ब्लॉक प्लगइन जो है वो इंस्टॉल हो रहा है। अब एक्टिवेटिंग प्लगइन, प्लगइन एक्टिवेट हो चुका है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट कंटेंट लिखा हुआ आ गया है। अब ये कंटेंट को इंपोर्ट करना है, तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपको वेट करना है, क्योंकि इस साइट में जितना भी कंटेंट है ना, जो भी पेजेस है, इमेजेस है, पोस्ट है, सब कुछ इंपोर्ट करेगा, तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना और रुकना है, वेट कर लेना है, ठीक है। तो चलो देखते हैं। ओके, इंपोर्ट हो गया है। तो अब हम व्यू साइट पे क्लिक करके साइट को चेक कर सकते हैं, लेकिन हमेशा की तरह हम हमारे जो पुराना साइट था इस पर आ गए। अब इसको रिफ्रेश करके डिफरेंस देखेंगे। तो चलो अब आप देख सकते हो पूरी साइट जो है लोड हो चुकी है, मतलब एक क्लिक पे पूरी साइट लोड हो चुकी है, मतलब बिल्कुल टाइम नहीं लगा, इतना फास्ट है। इस सर्विस पर क्लिक किया, सर्विसेज वाला पेज लोड हो गया, ठीक है। अब हम ब्लॉग पे क्लिक करेंगे, ब्लॉग पेज लोड। इतना फास्ट थीम है ना, मतलब एडसेंस अप्रूवल के लिए हो चाहे बिजनेस वेबसाइट के लिए हो, कोई भी टाइप का आप वेबसाइट बनाना चाहते हो तो सभी के लिए ये सबसे बढ़िया जो थीम है। और यहाँ इतना लाइट वेट थीम है ना कि आपको लगेगा ही नहीं कि मतलब आपने कोई Premium Theme यूज कर रखा है यहाँ पे ना, बहुत ही लाइट वेट थीम है, बहुत ही लाइट वेट थीम। और इस गूगल पर इसका रैंक होना तो कंफर्म है, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल भी, मतलब मैं कह रहा हूँ ना, बिल्कुल भी कोई भी फ्लैश आइटम्स कुछ भी यूज नहीं किए गए, एकदम फास्ट, सिक्योर और कमाल का ये है, ये थीम है। तो चलो अब हमको क्या करना है, इसको एडिट कैसे करते हैं ये देखना है। जो भी हमारे पास अवेलेबल है, जो भी चीजें हमारे पास हमें सामने दिख रही है, उसको एडिट कैसे करते हैं ये हमें देखना है। चलो चलते हैं साइट लाइब्रेरी, वापस इसको क्लोज कर देंगे हम, ठीक है। अब ये बोलेगा कि रिमूव इंपोर्ट साइट, कुछ भी नहीं करना है आपको, यहाँ पे डैशबोर्ड पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये हो गया डैशबोर्ड पर क्लिक। अब हमारे पास यहाँ पे अपीयरेंस है, इसमें अंदर आपको कस्टमाइज का ऑप्शन मिल जाता है। कुछ चीजें यहाँ से कस्टमाइज होंगी, जैसे साइट आइडेंटिटी में जैसे माई ब्लॉग लिखा हुआ आ रहा है, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा ओके इनबाउंड, ठीक है। आपके जो भी एजेंसी का नाम है आप लिख सकते हो यहाँ पे। टैगलाइन में हम यहाँ पे लिख देंगे मार्केटिंग वार्केटिंग जो भी आपको लिखना है। अब जैसे हाइड साइट टैगलाइन वाले जो ऑप्शन है इसको हमने हटा रखा था। अब आप जो भी लिखोगे ना यहाँ पे डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। टाइटल को अगर आपको हाइड करना है तो आप इसे हाइड कर सकते हो, इसको हाइड करना है इसको भी हाइड कर सकते हो। दोनों को हाइड करके अगर आप लोगो लगाना चाहते हो तो आप लोगो लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और जो भी लोगो आपको अपलोड करना है उसको सिंपली अपलोड कर देने का, ठीक है। अभी जैसे कि मैं अपलोड कर दूंगा यहाँ पे ये वाला लोगो अपलोड करके देखते हैं। अभी हमारे पास कोई ऐसा कोई लोगो है नहीं। और देख सकते हो ये लोगो जो है यहाँ पे अपलोड हो गया है। अब लोगों के विड्थ को आप हाइट हाइट को जब एडजस्ट करना चाहते हो तो कुछ इस तरीके से आप एडजस्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं ये वाला रखूंगा और पब्लिश पे क्लिक कर देंगे हम, ठीक है। तो ये पब्लिश हो गया है और अब इसको रिफ्रेश करेंगे तो ये देखिए ये लोगो यहाँ पे आ गया। ओके, तो इस तरीके से हम लोगो लगा सकते हैं। और आपको साइट टाइटल, टैगलाइन वगैरह लगाना है तो आप वो भी कर सकते हो। तो ये देखिए ये कुछ इस तरीके से ये हो गया, ठीक है। इसको पब्लिश कर सकते हैं हम। कुछ इस तरीके से आपका जो है लोगो और साइट टाइटल और टैगलाइन यहाँ पे शो हो जाएगा। चलो अब ये हो गया हमारा काम। अब बैक आ जाते हैं लेआउट। लेआउट में कंटेनर है, सेपरेटिंग स्पेस है, बहुत सारी चीजें जिसको आप चेंजेस कर सकते हो, ठीक है। हालांकि सब कुछ एकदम परफेक्ट है, इसीलिए इसमें कुछ भी छेड़छाड़ करने की आपको जरूरत नहीं है। हेडर, हेडर के अंदर भी सब बढ़िया है। कोई पैडिंग वैडिंग आपको बढ़ाना हो, कम करना हो, कुछ भी करना हो, देखिए पैडिंग जैसे मैंने आपको हंड्रेड कर दूंगा, देखिए ऊपर से पैडिंग बढ़ती चली जाएगी। और आपको कुछ भी अगर ऐसा जरूरत पड़े तो ठीक है, आप चाहते हो कि ऊपर कम रहे तो कम कर सकते हो। तो इस तरीके से आप ये चीजें एडजस्ट कर सकते हो। मैं इसको पब्लिश कर दूंगा। मैंने थर्टी था इसका पैडिंग, थर्टी पिक्सल, तो मैंने इसको ट्वेंटी पिक्सल कर दिया। अब यहाँ पे प्राइमरी नेविगेशन यानी कि मेन्यू, ठीक है, मेन्यू वगैरह आप एडजस्ट कर सकते हो यहाँ पे। हालांकि मेन्यू एडजस्ट करने के लिए और दूसरे ऑप्शंस भी हमारे पास, मेन्यू आइटम विड्थ, ये देखिए विड्थ कुछ इस तरीके से बढ़ा सकते हो। मतलब बहुत सिंपल है यार, मतलब स्क्रॉल कर रहे हैं, हाइट हम बढ़ा सकते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये हाइट बढ़ा दिया हमने, ये ठीक है। तो ये आप कर सकते हो। और यहाँ पर इसको क्या कर लेंगे हम, रीसेट कर देंगे। तो जो भी पहले था वो वैसा का वैसा कर देंगे, इसको भी रीसेट कर देंगे। और सब कुछ बढ़िया, मतलब यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा हमें करने की जरूरत नहीं है, सारी चीजें एकदम परफेक्ट है। बस कैसे करते हैं बस बता बता रहा हूँ। Sticky navigation, navigation mobile only, desktop only, यानी कि अगर हम डेस्कटॉप ओनली पे कर देते हैं या फिर हम ऑन कर देते हैं इसको, ठीक है। तो अब नेविगेट जब हम कर रहे हैं, जैसे कि अभी देखो ये कैसा लोगो है, ये सब चीजें नेविगेट करते ही एक मेन्यू यहाँ पर शो हो रहा है, service about blog styles contact, ये जो है यहाँ पर शो हो रहा है, ठीक है। अब इसके केस में भी आप एक लोगो लगा सकते हो, जैसे कि मैं क्या करता हूँ, ये लोगो फिर से अपलोड करूंगा, ओके डन, मैं इसको पब्लिश कर दूंगा। तो अब हम क्या करेंगे कि ट्रांजिशन को फेड नहीं, इसको स्लाइड नन कर देंगे। अब क्या करेंगे, इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने पर यहाँ पे देखो अब लोगो भी शो हो रहा है। स्क्रॉल डाउन होते ही ये लोगो आ गया और मेन्यू वगैरह यहाँ पर आ गया, ठीक है। स्लाइड, स्लाइड पे भी स्लाइड करके देख सकते हो आप, ये देखिए स्क्रॉल डाउन करते ही ये स्लाइड करके आया है। तो ये मेन्यू काफी सही लग रहा है, मतलब मेन्यू वहीं का वहीं है, हम स्क्रॉल डाउन करते जा रहे हैं लेकिन मेन्यू हमें शो हो रहा है। तो आप इस तरीके से इस चीज को सेटिंग कर सकते हो। मैं हमेशा इसको ऑन रखता हूँ क्योंकि मुझे पसंद है कि मेन्यू हमेशा रहे, सामने दिखता रहे। तो इसको हम ऑन रखेंगे और इसको पब्लिश कर देंगे। ओके, तो हमने ये चीज भी यहाँ पे कवर कर ली है। अब ये जो चीजें हैं ना, यहाँ पर जो हम करते हैं इस कस्टमाइजेशन में, पूरे साइट पे अप्लाई होने वाली चीजों को यहाँ किया जाता है। तो ऐसे साइड बार्स, ब्लॉग, फुटर सब कुछ यहाँ से हम एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलो अब ये हो गया है। और अब हम आ जाते हैं कलर्स में। साइट के जो भी कलर्स हैं उनको हम यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर ये वाला कलर है, इसको मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे ये देखिए ये बस अभी अभी हम एक बार चेंज कर लेते हैं, ठीक है। ये हमने यहाँ पर मेन्यू में जहाँ पे बटन वगैरह इन सब में हमने क्या कर दिया, पिंक कलर कर दिया, ठीक है। होम इसलिए ब्लैक है क्योंकि अभी होम पेज सेलेक्टेड है। मैं सर्विस पर क्लिक कर दूंगा तो सर्विस सेलेक्ट हो जाएगा और होम पिंक हो गया, ठीक है। तो आपको लोड नहीं लेना, अगर कभी ऐसा हो तो। ऐसा इसलिए है क्योंकि हमने जो पेज हम सेलेक्ट करके रखेंगे ना वो पिंक दिखाई देगा, ठीक है। ये हमने कर दिया। टाइपोग्राफी मतलब पूरे साइट पे जो फॉन्ट यूज हो रहा है ना, हम इस फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से कोई भी फॉन्ट आपको सेलेक्ट कर लेना है। ये बेस फॉन्ट है, ये प्राइमरी के अलग से फॉन्ट है, पिक्सल्स हेडिंग के लिए क्या पिक्सल्स वगैरह रहने वाले, ये सब चीजें हमने यहाँ पे कर दिया है, ठीक है। बैक कर लेते हैं। General menu, widget, home page setting, ये सारी चीजें आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। हालांकि होम पेज सेटिंग आपको दो ही ऑप्शन मिलते हैं, या तो ब्लॉग पेज रखना है या फिर आपको होम पेज रखना है, ठीक है, स्टैटिक पेज रखना है। तो स्टैटिक पेज रखा हमने, और बिजनेस साइट में स्टैटिक पेज ही होता है, ब्लॉग पेज नहीं होता है, ठीक है। तो हमने ये पूरा यहाँ पे सीख लिया। तो पब्लिश कर लेंगे एक बार और हमारे साइट को एक बार रिफ्रेश कर लेंगे। तो अब देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमारी साइट शो हो रही है और काफी बढ़िया है। चलो अब हम इसको क्लोज कर देंगे। अब दूसरी चीज आती है गाइस, यहाँ पे जो हमारा जनरेट प्लस का प्लगइन था। अब यहाँ पे कॉपीराइट, टेक्स्ट वगैरह चेंज करना, disable elements, menu plus, secondary navigation, site library, कुछ भी अगर आपको एडिट करना है तो ये देखिए इस पर क्लिक कर दिया, रीसेट करना तो रीसेट कर सकते हैं, एक्सपोर्ट करना तो एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपके पास यहाँ पे ऑप्शन रह जाता है। चलो अब ये हमने कर दिया। अब क्या करेंगे, हम पेजेस में जाएंगे, क्योंकि इस साइट पे सबसे ज्यादा है क्या, सर्विसेज, अबाउट, ब्लॉग और स्टाइल्स, पेजेस ही तो है। तो हम जाएंगे पेजेस में और पेजेस पे ले जाएंगे, ऑल पेजेस पे क्लिक कर लेंगे। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पर ये सारे पेजेस है। अभी सबसे पहले होम पेज को हमें एडिट करना है, तो इसको एडिट पर क्लिक कर देंगे। गाइस बहुत सिंपल है इसको एडिट करना, बहुत सिंपल है। मतलब मुझे ना ये थीम बहुत अच्छा लगा, यहाँ पे कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, कोई एक्स्ट्रा पेज बिल्डर की जरूरत नहीं है, सब बहुत ही अच्छी तरीके से स्मूथली हैंडल होता है यहाँ पे, ठीक है। सबसे पहले हम ये वाला ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे। अभी पूरा कंटेनर है, कंटेनर के अंदर कोई भी चेंजेस करना है कर सकते हो, ठीक है। कलर्स वगैरह चेंज करना चाहते हो कलर्स चेंज कर सकते हो, टाइपोग्राफी कुछ भी आपको इस पूरे कंटेनर में चेंज करना है तो कर सकते हो। टेक्स्ट है, टेक्स्ट पर क्लिक किया, इसके टेक्स्ट के अंदर मान लो कि merging data and strategy to deliver real results, तो हमने यहाँ से क्या करेंगे, ये रिमूव कर देंगे, ठीक है, इतना ही रखना है हमें, तो ये हमने रिमूव कर दिया, इजीली ये चीज हो गया। अब मान लो कि आपको यहाँ पे आ, हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया, ठीक है, और आपको यहाँ पे कुछ भी नया जोड़ना है, जैसे प्लस पर क्लिक किया मैंने और मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर एक बटन और ऐड कर दूं मैं अपने पसंद का, ठीक है, तो मैंने एक बटन और यहाँ पर ऐड कर दिया। तो अब इस बटन के अंदर जो भी चेंजेस करना है, जो भी लिंक वगैरह डालना है, ये सब मैं यहाँ से डाल सकता हूँ। इस बटन में कुछ भी चेंज करना है तो मैं कर सकता हूँ, स्पेसिंग वगैरह दे सकता हूँ, जैसे टॉप लेफ्ट, ठीक है, लेफ्ट फिफ्टी पिक्सल्स, ये इस बटन के अंदर का पैडिंग है। अगर मैं कुछ मार्जिन देना चाहता हूँ तो मार्जिन दे सकता हूँ, ठीक है, इसको ट्वेंटी ही रख देते हैं और मार्जिन मैं कर देता हूँ टेन पिक्सल मार्जिन कर दे टेन टॉप, ये तो टॉप का हो गया, सॉरी यहाँ पर लेफ्ट का मैं ट्वेंटी पिक्सल कर दूंगा ताकि इस बटन के साथ थोड़ा स्पेसिंग आ जाए। ठीक है, तो इस तरीके की जो भी एडिटिंग वगैरह करनी है यहाँ से हम कर सकते हैं। बॉर्डर वगैरह देना चाहते हैं तो बॉर्डर दे सकते हैं बटन में। ओके, तो जैसे कि ये हो गया फिफ्टीन पिक्सल का कोई बॉर्डर हम देना चाहते हैं, बॉर्डर दे दिया। अब बॉर्डर का कोई कलर देना है तो कलर दे सकते हैं, जैसे कि ये कलर हो गया, ये कलर दे दिया हमने। ठीक है, तो ऐसे जो भी एडिटिंग आपको करनी है कर सकते हैं। ये तो मैं रैंडमली कुछ भी कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर टू पिक्सल्स, ठीक है, अब मैं ये हर चीज यहाँ पर अगर मैं कर दूँ टू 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 और यहाँ पर भी टू, और इन सभी जगहों पर मैं रेड सेलेक्ट कर दूँ अगर, तो इसके चारों तरफ एक बॉर्डर आ जाएगा इस बटन के चारों तरफ। ठीक है, अब इस बॉर्डर के साइज को मैं यहाँ से एडजस्ट कर सकता हूँ, बॉर्डर रेडियस दे सकता हूँ मैं, जैसे कि यहाँ पे ten pixel, ten pixel, ten pixel, ten pixel. अब ये बटन थोड़ा गोल गोल हो चुका है, इससे जो कॉर्नर्स है ना थोड़े से राउंड है। ठीक है, तो हमने टेन पिक्सल देके इसको राउंड कर दिया है। तो इस तरीके से आप बटन को एडजस्ट करते हो। बटन के अंदर कोई लिंक वगैरह डालना है, इस पर क्लिक करो, यहाँ पर लिंक दे दो अपना, तो बटन वहां पे चला जाएगा। और इस इमेज को चेंज करना है, सिंपली हमने इस इमेज पे क्लिक किया। इमेज पे क्लिक करने के बाद आपको इसे रिप्लेस करना है तो रिप्लेस कर सकते हो। ठीक है, और ओपन मीडिया लाइब्रेरी रिप्लेस कर सकते हो। और इसके अलावा अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हो तो उसको डिलीट कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे इस पर क्लिक किया और यहाँ पे सबसे लास्ट में डिलीट का ऑप्शन आता है, रिप्लेस का ऑप्शन आ जाता है। और यहाँ पर अगर हम जाए, इसको एक बार हम क्लोज कर देते हैं इमेज को, और यहाँ पे स्टाइल्स को क्लोज कर देते हैं। इन सभी चीज़ों को आपको एक बार जो भी चीज़ें ओपन रहती है आपको एक बार उसको क्लोज कर देना है, और उसके बाद आपको वहाँ पे जो सेटिंग करनी है वहाँ पे आप कर सकते हो। ठीक है, तो इसका विड्थ हाइट वगैरह आप यहाँ सेट कर सकते हो। रिप्लेस करना है इसको यहाँ सेट कर लेंगे। ठीक है, मैं इसको इससे रिप्लेस कर दूंगा तो देख सकते हो ये वाला इमेज यहाँ पर आ गया है। ठीक है, साइज का आपको हमेशा ध्यान रखना है इमेज को रिप्लेस करते टाइम जो एग्जैक्टली मैच जो साइजेस होते हैं उसी को आपको यहाँ पे करना है। जैसे कि ये है तो हॉरिजॉन्टल इमेज आप कोई भी यहाँ पे डाल सकते थे, तो हमने दूसरा इमेज यहाँ पे डाल दिया। वापस रिप्लेस करना है इसको, रिप्लेस करो यहाँ पे। ठीक है, ये जैसे वापस इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे और ये हम वापस ले आए। ठीक है, वैसे ही इस इमेज को रिप्लेस कर सकते हैं, इस टेक्स्ट को जो भी आपको रिप्लेस करना है, हर, हर एक चीज को हम ऐसे रिप्लेस कर सकते हैं। जैसे ये जो है लोगोज वगैरह यहाँ पे इसको रिप्लेस करना है, इसकी साइज बढ़ानी है, इस पर लिंक देना है, वो सारी चीजें यहाँ से हम कर सकते हैं। ठीक है, अभी जैसे ये इमेज है, इस इमेज को रिप्लेस करना मतलब काफी ईजी है, आपको किसी भी तरह के कोई भी पेज बिल्डर की जरूरत नहीं है, सब कुछ आप इजीली यहाँ पे बिल्ड कर सकते हो। कुछ नया चाहिए तो कुछ नया बिल्ड कर सकते हो, कोई इश्यू नहीं है, है ना। तो ये चीज बहुत ही ईजी हो जाता है यहाँ पर करना। ठीक है, अभी जैसे ये है, यहाँ पर आप देख सकते हो पूरा इसके अंदर जो है ये तीन पोस्ट आपको देखने को मिल रहा है। अगर आपका चौथा पोस्ट होता तो चौथा पोस्ट भी यहाँ पे डिस्प्ले हो जाता। ठीक है, और यहाँ पर जैसे ये है, यहाँ पर अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो इसका आप चेंज कर सकते हो, साइज वगैरह चेंज करते हो, हेडिंग टू बनाना चाहते हो हेडिंग टू बना दो। ठीक है, आप इसको पैराग्राफ ही रखना चाहते हो पैराग्राफ रख दो। और यहाँ पर ये जो नेम है, नेम कुछ भी लिखा हुआ नहीं है, हमारा खुद का नाम लिखना है तो यहाँ पर हम खुद का नाम लिख सकते हैं। ठीक है, तो हमने ये नाम लिख दिया और यहाँ पर भी हम जो भी नाम लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर भी अभिषेक लिख देते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से हमने कंप्लीटली इसको एडिट कर लिया है, ठीक है। कोई भी चीज आपको चेंज करनी है आप चेंज कर सकते हो। अभी इसे बटन है, बटन का अगर आपको कलर चेंज करना है इसको बटन को क्लिक कर दो, सिंपली कलर्स में आ जाओ, ये कलर यहाँ पर आ गया और अब हम इसको ये सेट कर देंगे और इसको होवर करने पे हम चाहते हैं कि ये ग्रीन कलर आ जाए, आ, ये वाला ग्रीन, ठीक है। अब देख सकते हो मैं इसको होवर कर रहा हूँ तो ग्रीन आ रहा है, वैसे तो ब्लू कलर का है, ठीक है। और अब इसके अलावा और टेक्स्ट वगैरह कलर चेंज करना है तो यहाँ पर मैं अगर व्हाइट, वैसे तो व्हाइट ही इसमें सूट करेगा, लेकिन चलो हम इसको एक बार चेंज करके देखते हैं, इसको हम ब्लैक रख देंगे तो देखो बाय डिफॉल्ट ब्लू और ब्लैक रहेगा, हॉवर करने पे ग्रीन और व्हाइट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप हर एक चीज को यहाँ पे एडिट कर सकते हो। लास्ट में आपको अपडेट पे क्लिक कर देना और सब कुछ अपडेट हो जाएगा। और आ जाएंगे हम पेज पे। अभी जैसे आप देख सकते हो हमारा पेज कुछ इस तरीके से दिख रहा था, पहले बटन नहीं था वो तीसरा बटन, अब हम इसको रिफ्रेश कर लेंगे और ये तीसरा बटन भी यहाँ पे आ गया है। नीचे आ जाएंगे और हमने ये बटन चेंज किया था, ये हो गया, हमने यहाँ पर नाम लिखा था, नाम एडिट हो गया, सारी चीजें यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। बहुत ही फास्ट है, बहुत ही तगड़ा थीम है ये, और आपके एसईओ के लिए भी ये थीम बहुत अच्छा है क्योंकि इसकी रेस्पॉन्सिव है, फास्ट है, जल्दी लोड होगा और जो साइट जल्दी लोड होती है उसे गूगल सबसे पहले रैंक करता है, ठीक है गाइस। तो इस थीम का जो है प्राइस आपको कुछ भी देने की जरूरत नहीं है, फ्री थीम है जनरेट प्रेस, लेकिन जो प्लगइन है वो प्रीमियम है। अगर आप उस प्लगइन को खरीदने जाओगे तो मार्केट में उसकी वैल्यू है कुछ साठ डॉलर। साठ डॉलर मतलब आज की रेट में हम मान के चल सकते हैं कि कुछ, अ, पांच हजार के आसपास रहने वाला है। लेकिन अगर आप हमारे लिंक के थ्रू लेते हो इस साइट से तो आपको छह सौ साठ रुपए में ये प्रीमियम प्लगइन आपको मिल जाएगा और उसके बाद आप जो चाहे वो डेमो इंपोर्ट कर सकते हो और वैसा का वैसा आप साइट बना सकते हो, चाहे वो ब्लॉग हो, एजेंसी साइट हो, ई कॉमर्स साइट हो, जो भी आप बनाना चाहते हो आप बना सकते हो, ठीक है गाइस। तो मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी कोई डाउट है तो आपसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और वीडियो पसंद वीडियो को लाइक जरूर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो से इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।